केरल के वायनाड में लैंडस्लाइड के बाद भारी तबाही मची। इसमें 250 से ज्यादा लोगों की मौत हो गई। अभी भी 206 लोग लापता है, जिनकी तलाश की जा रही है। सेना के खोजी कुत्ते भेजे गए हैं, जो मलबे में दबे लोगों को ढूंढ रहे हैं। इस बीच भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ISRO ने कुछ तस्वीरें जारी की हैं, जो बेहद डरावनी हैं। हादसे में लापता लोगों की तलाश के लिए इंडियन आर्मी, एनडीआरएफ और पुलिस प्रशासन लगा हुआ है। कीचड़ में लोगों की तलाश की जा रही है। मुख्यमंत्री पिनराई विजयन ने कहा कि बचाव अभियान अभी कुछ और दिन तक चलेगा। इस पर निगरानी रखने के लिए चार मंत्रियों की एक टीम बनाई है। ये चारों मंत्री हादसे वाली जगह 24 घंटे मौजूद रहेंगे। ISRO के हैदराबाद सेंटर ने कार्टोसेट तीन ऑप्टिकल सैटेलाइट और रीसेट सैटेलाइट से यहां की कुछ तस्वीरें कैद की हैं। इससे पता चला है कि भारी बारिश के कारण लैंडस्लाइड 1550 मीटर की ऊंचाई पर हुआ। एनआरएससी की रिपोर्ट के अनुसार chooralmala शहर और उसके आसपास मूसलाधार बारिश के कारण बड़े पैमाने पर मलबा आने से लैंडस्लाइड और भी बढ़ गया। लैंडस्लाइड छियासी हजार वर्ग मीटर में फैला। सैटेलाइट से मिली इमेज में लैंडस्लाइड से पहले और बाद की स्थिति को दिखाया गया है। आप देख सकते हैं, जैसे ही मलबा नदी में गिरा उससे नदी काफी चौड़ी होकर बहने लगी। इसकी वजह से नदी के किनारे बसे घरों को काफी नुकसान पहुंचा। लैंडस्लाइड के ऊपरी हिस्से का तीन डी इमेज बताता है कि पूरी पहाड़ी कैसे टूट गई। सैटेलाइट डेटा से यह भी पता चला है कि उसी स्थान पर पहले भी लैंडस्लाइड हुआ था। ये बताता है कि कैसे इस क्षेत्र में अक्सर लैंडस्लाइड होता रहता है। wayanad landslide की सैटेलाइट तस्वीरों से व्यापक नुकसान का पता चलता है। ISRO के हैदराबाद में मौजूद national remote sensing centre Wayanad के लैंडस्लाइड प्रभावित क्षेत्र की उपग्रहों द्वारा ली गई हाई रिजोल्यूशन तस्वीरें जारी की हैं। एनआरएससी ने वायनाड जिले के chooralmala की 30 जुलाई के लैंडस्लाइड से पहले और बाद की तस्वीरें जारी की हैं। तस्वीरों से पता चलता है कि लैंडस्लाइड से लगभग छियासी हजार वर्ग मीटर जमीन खिसक गई। 22 मई 2023 को कार्टोसेट तीन उपग्रह द्वारा ली गई तस्वीर और 31 जुलाई को लैंडस्लाइड के एक दिन बाद रिसेट उपग्रह द्वारा तस्वीरें ली गई थी। मलबे के प्रवाह ने इरुविनपुझा और मुंडक्कई नदी के मार्ग को चौड़ा कर दिया, जिससे इसके किनारे टूट गए और बहाव ने किनारे बसे गांव और घरों को तबाह कर दिया। ISRO की इन तस्वीरों को समझाते हुए ग्राउंड जीरो के एक डिटेल डब्ल्यूटी किया है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के राष्ट्रीय सुदूर संवेदन केंद्र की तरफ से भी तस्वीरें सामने आई हैं।
जिनमें सैटेलाइट से ली गई तस्वीरों से केरल के वायनाड लैंडस्लाइड की कहानी और साफ हो रही है। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।